प्रिय, जंगल शिकार खेलने गया था और वहां एक लड़की मिली है, वो लकड़हारिन है और उसका नाम बिजमा है। वो लड़की अनाथ है, उसके माता पिता संसार में जीवित नहीं है। उस लड़की से अपनी शादी रचाना चाहता हूं, तुम्हारा क्या ख्याल है?
प्राणनाथ, आपने क्या कहा कि वो लड़की अनाथ है, उसका सहारा देने वाला कोई नहीं।
हाँ प्रिय, उसका सहारा देने वाला कोई नहीं है।
प्राणनाथ, ये तो आपने बहुत अच्छा किया कि जो कि उस बेचारी को सहारा दिया, क्योंकि उसका सहारा देने वाला कोई नहीं। लेकिन प्राणनाथ, वो लड़की है कहां पर?
सिपाही, उस लड़की को यहां ले आओ।
महाराज।
आओ बिजमा, आओ।
प्राणनाथ, वैसे ये लड़की बहुत समझदार मालूम देती है,
क्यों नहीं प्रिय, ये गरीब की लड़की है और कोई अमीर की बेटी लाता हूं तो वो तुम्हारा ख्याल नहीं रखेगी, और ये गरीब की लड़की है, ये तुम्हारा ख्याल रखेगी और हमेशा तुम्हारे शानमंद रहेगी।
क्यों नहीं? प्राणनाथ, तो आप किस बात की देरी है, आप अपनी शादी की तैयारी करें और मैं बहन को ले जा रही हूं, इन्हें सोलह सिंगार करा करके ले आ रही हूं। क्या आज्ञा है?
प्रिय, तुम जा सकती हो।
बहन चलो मेरे साथ।
रणवीर प्रताप सिंह व सिपाहियों,
कहिए महाराज जी।
शादी की तैयारी की जाए और जिस तरह बड़ी रानी की शादी दरबार में हुई है, उसी तरह बिजमा रानी की शादी होना चाहिए,
बहुत अच्छी बात।
बहुत अच्छी बात है महाराज जी।
ताकि बिजमा रानी कभी ये शिकायत ना कर सके कि हमारी शादी दूसरे ढंग से रचाई गई है।
नहीं राजन,
शादी में कोई कमी नहीं होना चाहिए।
ठीक है महाराज जी।
कोई कमियां नहीं होगी।
सिपाही, महाराज जी ने क्या कहा कि शादी की तैयारी किया जाए और शादी में किसी चीज की कमी नहीं होना चाहिए,
जय। क्या कहा? हाँ, बहुत अच्छा।
नहीं होना चाहिए।
क्योंकि जिस तरह से बड़ी महारानी जी की शादी हुई है उसी तरह से इनकी भी शादी होना चाहिए।
क्यों नहीं सर?
सिपाही, सबसे पहले बाजा और ये गोला बारूद ये सब कुछ कर लो।
हाँ जी।
बाजा कौन बाजा कौन करेगा है?
यार बाजा तो सबसे अच्छा हमने सुना है।
ब्रास बैंड ना करो।
हाँ, फिर क्या किया जाए?
ब्रा ब्रास बैंड में तेईस चौबीस मनई का खवावे के लागत, एक मनई वाला बाजा करो।
अरे एक एक आदमी, अरे कौन सा ऐसा बाजा है कि एक आदमी सिर्फ बजाता है?
हाँ, एक मनई मार बड़ा स्टैंडर्ड बाजा है, अकेले गर्दामई मचा दिए थे।
कौन सिलेंडर बाजा है?
बहुत बढ़िया बाजा है।
अरे कौन सा बाजा है?
डफला।
चुप!
डफला?
अरे पगले, तेरा दिमाग खराब हो गया।
का है?
अरे महाराज की शादी में डफले का प्रोग्राम करवाओगे?
हाँ, ब्रास बैंड हो चाहिए।
हाँ।
तो ब्रास बैंड तो तेज भान के खौसनहा में बड़ा मशहूर बाजा है।
वो तेज भान तो खत्म हो गए हैं।
देखो, तुम लोग बाजा करके आओ और मैं चल रहा हूं, बाकी का काम मैं देख रहा हूं।
हाँ, तुम जाओ देखो, हम लोग बाजा कहे आई थे।
आगे का कारबार देखो।
ओ भाई,
हाँ जी।
या पहले बताओ, तुम एकदम घोड़ी के होगा यार।
हाँ का है?
बप्पा की मुसलमानी में आए रहे कि अपनी मुसलमानी में तुम्हारा बप्पा के साथ लेके आवा रहो यार?
हाँ यार, हम कही हमारे बप्पा के मुसलमान ही रही।
और बप्पा तो का ले गया हमारा हाथ।
अपने बप्पा के मुसलमानी में ना, अपने मुसलमानी में बप्पा के साथ आए रहे।
हाँ, बप्पा के साथ आ रहे हो यार।
वही आया यार। ओ मास्टर,
कौन हो भाई?
ओ भैया मटर,
हाँ
कौन हो तुम लोग?
पहचाने हो नहीं यार, हम लोग मनई हैं, तुम्हारे तुम्हारे कचूमर हूँ।
उल्टा सीधा ना बोला कर यार।
क्या है?
कस्टमर बोल, कचूमर बोल रहा है।
हम कहीं कचूमर है मास्टर, हम आपके कस्टमर हैं, आपको करने आए हैं।
क्या बात है?
हाँ, कहा बोले?
हाँ
उल्टे सीधे यार बोला था।
क्या है?
अरे वह का करे आए क्योंकि बाजा करे आयो?
हम कहीं वही का करे का है।
कौन बाजा करने आया?
नहीं ठीक है यार,
मास्टर, आपका बाजा करने आए हैं, खाली है?
क्या बात है? अरे पहले तारीख तो बताओ।
तारीख नहीं ना?
कहे तारीख का है नहीं ना?
तारीख
बिना बिना तारीख के चले आए।
तारीख है का?
और क्या
आओ का यार, तारीख पच्चीस दिन सोमवार।
तारीख बताओ
सुने हो?
मास्टर।
बोलिए क्या बात है?
तारीख सोमवार दिन पच्चीस।
फिर उल्टा सीधा बोला।
क्या हुआ?
अब वहीं सब गड़बड़ हो जात।
क्या भा?
अरे
यह कौने महीने में पड़त?
जौने महीना में एतवार नहीं हुए।
अरे यार, हम बताया कि तारीख पच्चीस है, दिन सोमवार है।
वो हम कहीं तारीख पच्चीस तारीख सोमवार दिन पच्चीस,
नहीं यार फिर उल्टा।
तारीख पच्चीस दिन सोमवार।
और हम कहीं दिन पच्चीस तारीख सोमवार। मास्टर तारीख पच्चीस दिन सोमवार, भरा तो नहीं ना?
हाँ बोलिए। हाँ खाली है, खाली है।
भरा हो तो कहूँ उड़ेर जी हो।
हाँ गेहूं चाउर है।
ये बताओ कौन कौन बाजे हैं
हमारे पास कई बाजे हैं।
भाई? बाजा बजा के दिखाओ, जो बाजा पसंद होगा। वैसे कौन कौन बाजे हैं?
हमारे पास हारमोनियम है,
हारमोनियम
हारमोनियम,
ढोलक है और एक बाजा बहुत बेहतरीन है,
ढोलक, वो कौन?
हाहाकार।
आ? या कौन बाजा है? हाहाकार। या कौन नवा जाए निकाले हो का हो?
आया भदावरिया है।
अरे बहुत पुराना बाजा है।
पुराना बाजा है वो है वही जो बजाओ रहे हो।
क्या वो नहीं है?
अच्छा हारमोनियम सुनाओ।
हट हट
बाय गरिया ना यार, नहीं कौनो गरिया नहीं कौनो हुरबो करी।
बहिनी कहने करिया यार, बाजार लेके आवा है।
क्या बात है भाई,
बाजा एक बजाज के अपने हिसाब कौनो रान में हेरिया है रो बस है, अपने हिसाब कौनो नापदान में कीड़वा री री लगाए है।
क्या क्या बात है?
मास्टर ये बाजा सही नहीं है।
ये पसंद नहीं है
हाँ हाँ
ये बाजा पसंद नहीं, बेकार बाजा।
तो फिर चलो दूसरा बाजा सुन लो, ढोलक।
ढोलक सुनाओ।
सुनाओ ढोलक मास्टर।
भाग बे भाग भाग।
हट हट तोरी मैया महता कहने करिया यार,
ए गरी गरिया ना यार, तो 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 तुरंत तो आ
कहे गरियावत है यार
ये बाजा ऐसा लेके आवा।
जाते यार। है मास्टर ये बाजा है कि अपने हिसाब कौनो फुटाई हड़िया पिक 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 लगाए हो। मास्टर I don't like your music.
बोलिए क्या बात है?
I don't ला जूता लात
I don't like your music. आपका बाजा पसंद नहीं है,
ये भी नहीं पसंद है
गैस गोबर है।
गैस गोबर है।
तो फिर तीसरा बाजा सुनो, हाहाकार।
कौन सुनाओ? हाहाकार नहीं चल रही भाई।
हा हा हाहाकार सुनो यार भैया।
सुनाइए मास्टर।
सुनाओ मास्टर।
अरे बारे
अबे अबे बाजा बजा के हमार खूंटी तूरा है।
यार, बहुत बढ़िया बाजा है। कहा थे हाथ टूट गया गोल टूट गया दैया दैया दैया। मास्टर
हाँ यह यह बाजा बहुत बढ़िया है भैया।
बहुत बढ़िया नहीं तो अंडू है,
बढ़िया नहीं तो अंडू है।
हाँ
मास्टर
क्या बात है।
बढ़िया है यार।
आपका बाजा पसंद आ गया भाई, बहुत बढ़िया है। ये बताओ का भाव है?
का भाव है मूरी गाजर है। अरे किराया पूछ के का भाव पूछ रहा है?
हाँ यार हम कहीं किराया बोलिए।
इसका किराया है पाँच सौ रुपये घंटा।
कितना?
पाँच सौ रुपये घंटा।
पाँच सौ रुपया घंटा, पाँच सौ रुपया घंटा। मास्टर दो ना देव एक देव, या तो पाँच सौ रुपया ले लियो या तो फिर घंटा ही ले लियो।
बोलो। अरे भाई एक घंटे के पाँच सौ रुपये।
एक घंटा के पाँच सौ, एक घंटा में कई बोझ लाख कतरस है
हाँ, कोई थ्रेसर है क्या ये?
डेढ़ सौ बोल
लगाए तो घंटे बार हो।
नहीं भाव तो है ठेसरे वाले।
ओ भाई पाँच सौ रुपया घंटा बताओ थे।
हाँ
पाँच सौ रुपया घंटा।
हाँ
अरे यार कुछ कम करा लो, हजार दो हजार यार।
काहे बीस हजार पर बाजा है का? पाँच सौ पर बजो हजार दो हजार कम कराए घर से भरी हो का?
हाँ मुल्ला भैया
मुल्ला नहीं तो काजी। अरे यार भैया तुम तो काफी दिन से आवत जात हो, कम से कम तुम्हारा तो कुछ व्यवहार हो ही, जान पहचान हो गई।
बहुत पुराना व्यवहार है, रुक जाओ तुम जुझे न बोलो, देखो व्यवहार में इनका हम फंसा ले थे।
हाँ व्यवहार में काम बनाओ।
मास्टर
चलिए रे भाई
बोलो भाई।
जय राम भाई।
जय राम भैया, जय राम।
यार भैया हम तुम्हार पुरान कहाँ कहीं पहचाने नहीं यार, हर कारज में तुम्हार बाजा ले गई, अपने बप्पा के मुरने में तुम्हार बाजा ले गई, अपने अम्मा के तिलके में तुम्हार बाजा ले गई,
का अपने अम्मा के चिलके में लेंगे,
तिलके में यार, अपने नानी के निकासन में तुम्हार बाजा ले गई।
चिलके में का अपने नानी के मुतासन में लेंगे।
अबे यार निकासन में अपने बाबा के जौन है जब मूड़न भरा तब ले गई, हर कारज में तोहरे बाजा ले गई।
निकासन बोल यार।
कुछ कम कर दियो यार।
क्या पाँच सौ रुपये ज़्यादा है?
हाँ ज्यादा है यार,
तो चलो फिर सौ रुपये कम छः सौ रुपये दे देना।
बहुत सही यार,
हम
क्या
सौ रुपया ले बहन व्यवहार में यार।
अरे यार व्यवहार बना लियो तो कम तो कहीं नहीं, कितना होगा?
और पाँच सौ कहा तो रहे व्यवहार बनावा, कहीं सौ रुपया कम छह सौ दे दी।
अबे घोड़ी की चूतिया, पाँच सौ ज्यादा होत के छह सौ,
का है? अबे पाँच सौ ज्यादा हो छह सौ कम होता है,
ये सौ रुपया बढ़ा दिया उसने।
सौ कम किया।
नहीं पाँच सौ ज्यादा होगी छह सौ।
हाँ यार जाने छह सौ ज्यादा हो <laughs> जौने मुहार नहीं हुआ यार।
कौन स्कूल में पढ़े है यार तू? हाँ टोए टोए पढ़ी।
मास्टर भाई वही सही है पहले वाला यार।
हाँ वो तो पहले वाला सही है।
हाँ पहले वाला ठीक है,
हाँ
चलो ठीक है, फिर बयाना के पैसा दे दो और चलो।
बयाना लाओ, ओ लाओ यार बयाना लाओ।
ले भी आना के पैसा यार।
बयाना नहीं तो गाभिन बयाना बोल यार की।
बयाना जौन दिहे रहिन का कही जाए हो, का कही जाए यार?
यार यार हम तो तुम्हें दे दी ना रहा
हम तो यार होटल खाए डारा,
होटल खा डाल
तो होटल खाए जाए, हम तो समूचा खाए जावा।
तो ठीक, हम पूरा ढाबा चाटे बैठे।
मास्टर यार बयाना नहीं न भाई
हाँ बोलिए। अगर बयाना नहीं है तो फिर बाजा नहीं आएगा।
यार, कितना बयाना ले हो, वो कटी कि ना कटी?
दो सौ रुपये वो नहीं कटेगा।
कोई बात नहीं यार, सौ दो सौ की बात नहीं, सौ दो सौ पाँच सौ तुमको खुशी से दूंगा, लेकिन बाजा ले आओ यार, हुआ बयाना ले ली हो।
चलो ठीक है, लेकिन बाजा बजने से पहले बयाना का पैसा दे देना।
बयाना पैसा मिल जाए, लेकिन एक बात जान ली हो, बाजा समय से आवे नहीं तुम्हारे घर में कुर्की बेला देव, तुम्हें नापदान में ईटा घुसेल देव, तुम्हार पनारा फोड़ दो, तुम्हार उबहल बाल्टी कुआं में छोड़ देव, तुम्हार सुखोन भर ले जाओ बनिया खिया बेच के दारू पियब, तुम्हार खूटा उचार दो।
इनके घर में महिंद्रा ट्रैक्टर पिला दे।
मेहंदरा नहीं तो छिनरा महिंद्रा बड़े
इनके हम बच्चे फोड़ दो।
अरे चलो यार, दरवाजा छोड़ो यहाँ से, दूसरा ग्राहक आने दो।
बत्ती जा रहे हैं। अच्छा तो हम चलते हैं। अच्छा
अच्छा तो हम चलते हैं।
जय राम Ganga Cassette की तरफ से।
मंत्री जी एवं दासियों अथवा दरबारी, थोड़ी देर के लिए तुम लोग यहां से जाओ, मैं राजन से कुछ बातें करना चाहती हूँ। प्राणनाथ, आज तक मैंने जो कुछ आपके साथ किया, अच्छा किया या खराब किया, मैं अपनी गलतियों की क्षमा चाहती हूँ।
प्रिय, तुम्हारी गलती क्या बता सकता हूं, आज तो तुम्हारे एहसानों से दबा जा रहा हूं। वो बर्ताव मेरे साथ कर रही हो जैसे कोई मां अपने बेटे के साथ करती हो, वैसा बर्ताव अपने पति के साथ। कौन ऐसी पत्नी है जो ऐसा बर्ताव अपने पति के साथ करेगी?
प्राण
लेकिन नहीं, तुम्हारे दुख दर्द को मैं समझ रहा हूं। तुम एक संतान के लिए ये सब कर रही हो।
प्राणनाथ, इसमें एहसान की क्या बात है? ये तो मेरा परम कर्तव्य और मेरा धर्म था जो मैंने आपके साथ किया है। बहन बहन बिजमा, मैं तुमसे कुछ जरूरी बातें बताना चाहती हूँ।
क्या कहना चाहती हूँ दीदी?
बहन, आज से तुम भी यहाँ की राजमलका, और मैं तुमसे यही कहना चाहती हूँ कि तुम्हारे रहते हुए और मेरे रहते हुए महाराज को किसी प्रकार की तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर उन्हें कोई तकलीफ हुई तो हमारे और तुम्हारे रहने से इस राजमहल में बेकार है।
हाँ बहन, महाराज को कोई तकलीफ नहीं होगी।
बहन, मैं तुमसे यही उम्मीद करती हूँ और प्राणनाथ, मैं चलना चाहती हूँ। अब आप लोग आराम करें, मुझे आदेश दीजिए।
ये तुम जा सकती हो। प्रिय, सबसे पहले यही बताना चाहता हूं कि अगर बड़ी रानी से कोई गलती होती है तो उस गलती की शिकायत तुम नहीं कहना, जो कहना है वो मुझसे कहोगी।
क्या बताना चाहती?
तुम बड़ी महारानी से कहोगी तो दिल पर ठेस पहुंचेगी, क्योंकि वो बड़ी हैं, तुम छोटी हो। और कभी ये नहीं सोचा था कि ईश्वर दोबारा इस मंजिल पर फिर हमें चलाएगा।
ठीक है महाराज, बहन को मैं कभी कुछ नहीं कहूंगी।
क्यों नहीं प्रिय, यही सोचकर तुम्हें राजमहल लाया हूं। और चलो प्रिय, आराम करो, चलो।
और शुरू हो रही है प्रेम कहानी, शुरू हो रही है प्रेम कहानी। प्यास जगी है, प्यास जगी है, वर्षा है पानी, शुरू हो रही है प्रेम कहानी, शुरू हो रही है प्रेम कहानी। चलो प्रिय आराम करो।
वाह, आज मैं इस राजमहल में आई और मुझे महारानी जी की बातें बहुत अच्छी लगी और कितनी अच्छी, कितनी दयालु हैं। आज उन्हीं की वजह से मैं आज इस राजमहल में आ गई हूँ। मैं उनकी हर खुशियों से मैं अत्यंत खुश हूँ। कितनी अच्छी महारानी जी है।
अरे महारानी जी,
अरे दासी, क्या हुआ?
मालकिन, महारानी जी, एक खुशी का संदेशा लेकर के आई हूँ। शायद आप सुनेंगी तो बहुत खुश हो जाएंगी।
अच्छा दासी, वो कौन सा खुशी का संदेशा है, जरा मुझे भी सुनाओ।
हाँ मालकिन, मैं आपसे जरूर बतलाऊंगी, लेकिन मालकिन क्या खुशी का संदेशा बताने से मुझे कुछ इनाम मिलेगा?
बताओ दासी। क्यों नहीं दासी, तुम्हें अवश्य मिलेगा।
मालकिन तो सुनिए। आर महारानी रानी की तकदीर जागी, महारानी रानी की तकदीर जागी, महारानी रानी की तकदीर जागी, बहुत दूर बजी किसी मते उनकी भागी, बहुत दूर बजी किसे मते उनकी। दो माह का करे उनके के ठहरा। मालकिन दो माह का करे उनके के ठहरा, अरे अब तो लगी आप के सुख में आगी, आगे आगी आगी, अब तो लगी आप के सुख में आगी, अब तो लगी। हाँ मालकिन, मालकिन
दासी, ये मैं क्या सुन रही हूं? और ये खुशी का संदेशा, तू झूठ तो नहीं बोल रही ना?
नहीं मालकिन, आज मैं नौ महले गई थी तो बड़ी महारानी जी दाती दासियों से कह रही थी मेरे पेट में दो महीने का गर्भ, और मैंने सुनी, इसीलिए मैं आपसे सिर्फ बताने आई हूँ।
दासी, और अरे दासी क्या दर हकीकती सही है?
हाँ मालकिन,
अरे दासी क्या दरी हकीकती सही है?
हाँ मालकिन,
अरे दासी क्या दरी हकीकती सही है? और जो तूने अभी बात मुझसे कही है
हाँ मालकिन, ये बात सत्य है।
दासी, क्या ये बात सच है?
हाँ मालकिन, क्यों नहीं, ये बात सत्य है,
सोच ले, समझ ले, अगर ये बात गलत निकली ना तो ठीक नहीं होगा।
मुझे मंजूर है। मैं अपनी आंखों से देख कर आ रही हूँ और कानों से सुनकर आ रही हूँ मालकिन।
ठीक है दासी, अगर ऐसी बात है तो तुम यहां से जाओ महाराज के पास और जाकर महाराज जी को कोप भवन में भेज देना।
अच्छी बात है।
जा सकती हो।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा कभी नहीं हो सकता। महाराज, तुमने तो कहा था कि मेरी महारानी रत्ना के कोई संतान ही नहीं हो रहा, और यह बिजमा के राजमहल में कदम रखते ही महारानी गर्भवती हो गई। नहीं महाराज, तुमने मेरे साथ सियासत की चाल चली है, मेरे जैसे खेलने के लिए तुमने मुझसे शादी की है, तुमने मेरी इज्जत को बर्बाद कर दिया है। लेकिन महाराज, तुमने अपनी इश्क की आग बुझाने के लिए मुझसे शादी की, मेरी इज्जत को बर्बाद किया है। इसका इसका बदला मैं जरूर तुमसे लूंगी। इस वक्त मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी को भवन में। महाराज, तुमने ठीक नहीं किया, ठीक नहीं।
ये क्या, ये क्या देख रहा हूं? शादी के अभी थोड़े दिन गुजरे और बिजमा को भवन में, या भगवान, ये क्या देख रहा हूं? बिजमा, अगर किसी ने कुछ कहा है तो वो मुझसे बताओ, तुम को भवन क्यों आई हो? और गुल बदन गुल हसी मन की मलिका बता, गुल बदन गुल हसी मन की मलिका बता, सूखी कलियां तेरी कैसी मुरझाई है। सूखी कलियां तेरी कैसी मुरझाई है। चेहरे पे श्याम ताई क्यों छाई हुई, और शशिमुखी बोलो इतना क्यों घबराई हो।
मत छुओ मुझे।
शशमुखी बोलो इतना क्यों घबराई हो। बिटमा भगवान के लिए बताओ कि तुमको भवन क्यों आई हो। अगर तुम्हें किसी ने कुछ कहा है तो वो मुझसे बताओ।
महाराज सुनो, आप हैं, आप हैं दिल के काले, नहीं था पता।
क्या मैं
आप हैं दिल के काले,
मैं दिल का काला, मैं दिल का काला।
आप हैं दिल के काले, नहीं था पता, इसलिए ये अभागन फंसी जाल में, इसलिए ये अभागन।
नहीं मां, ऐसा मत कहो।
साथ में मेरे धोखा कमाया गया, साथ में मेरे धोखा कमाया गया, पोल सारी खुली आज हर हाल में, पोल सारी खुली आज। महाराज तुम दिल के काले हो, यह बिजमा को पता नहीं था।
साथ में कैसे धोखा कमाए हम, बिजमा प्यारी हकीकत बयां कीजिए। इस तरह दिल दुखाना नहीं ठीक है, इस तरह दिल दुखाना नहीं ठीक है। आत्मा की जो बातें बता दीजिए, इस तरह दिल दुखाना नहीं ठीक है। बिजमा, तुम्हारे साथ कौन ऐसा धोखा किया है?
महाराज शाहजी आपसे है मेरी आरज़ू, शाहजी आपसे, शाहजी आपसे है मेरी आरज़ू, मेरे जलते जिगर को जलाओ नहीं, झूठी उल्फत का पर्दा हुआ फास्ट है, अपनी हमदर्दी मुझको दिखाओ नहीं।
ठहरो बिजमा, हमदर्दी नहीं दिखा रहा, सच्चाई जानना चाहता हूं कि सच्चाई क्या है। जब तलक नहीं बताओगी मैं क्या जानूंगा?
तुम्हें कुछ नहीं पता महाराज, तुम्हें सब कुछ पता है,
हमें हमें कुछ नहीं है मालूम,
जानते हुए अनजान बनते हो महाराज। तुम्हें सब कुछ पता है और जानते हुए तुम बिजमा के सामने अनजान बनते हो।
मुझे कुछ नहीं है मालूम प्रिय, मुझे कुछ नहीं है मालूम।
<laughs> तुम्हें कुछ नहीं मालूम तो सुनो महाराज, तुमने मुझसे शादी की इश्क की आग बुझाने के लिए, हम्म, या अपनी तमन्ना पूरा करने के लिए, मेरी इज्जत से खेलने के लिए? महाराज, तुमने ही कहा था कि मेरी महारानी के कोई औलाद ही नहीं हो रहा, और यह बिजमा के कदम रखते ही इस राजमहल में बड़ी महारानी जी गर्भवती हो गई। हाँ
क्या बड़ी रानी गर्भवती? बड़ी रानी गर्भवती, बड़ी रानी गर्भवती।
हाँ हाँ, गर्भवती।
ये ये पैगाम सुनकर तो हमें बेहद खुशी हुई। इस दिन के लिए तो तरस रहा था, आज सुनने को मिला कि मेरी प्रिय रत्ना रानी गर्भवती। बिजमा, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, तुम्हें खुश होना चाहिए। तुम फिक्र क्यों कर रही हो? ईश्वर ने मुझे सब कुछ दिया है, कष्ट नहीं होगा।
महाराज, महारानी गर्भवती है तो यह बिजमा भी गर्भवती है।
क्या
मैं भी आपके बच्चे की मां बनने वाली हूं।
बिजमा, ये तो खुशी की बात हुई। यही राजमहल में एक संतान के लिए तरस रहा था, आज ईश्वर ने हमें इसी महल में एक रानी नहीं, दो रानी, और दोनों रानी गर्भवती। गरीबों की दुआ हमारे हवेली पर लग गई।
दुआ
बिजमा, ईश्वर ने मुझे सब कुछ दिया है, खुशहाल रहोगी, कष्ट नहीं होगा।
नहीं महाराज, नहीं, मैं बड़ी महारानी को मैं बड़ी महारानी को गर्भवती नहीं देख सकती।
नहीं
हर हाल में मैं उसे गर्भवती इस रूप में नहीं देख सकती।
बिजमा, ये तुम क्या कह रही हो?
मैं ठीक कह रही हूं
बड़ी रानी को गर्भवती नहीं देख सकती हो? ऐसा मत कहो, ऐसा मत कहो बिजमा, ऐसा मत कहो।
महाराज। बड़ी महारानी को मैं जानती हूं तुम बहुत प्यार करती हो और बहुत चाहते हो। हम्म तुम्हें कष्ट हो रही है, तकलीफ हो रही है, हाँ? तकलीफ हो रही है।
बिजमा, तुम कहना क्या चाहती हो?
महाराज, इस राजमहल में या तो मैं रहूंगी या तो बड़ी महारानी रहेगी।
नहीं बिजमा, ये तुम क्या कह रही हो? वो बेचारी कहां जाएगी? मेरे सिवा सहारा देने वाला कौन है? बिजमा, ऐसा मत करो, ऐसा मत करो।
नहीं महाराज, बड़ी महारानी को आप नहीं अगर निकाल सकते तो मैं इस राजमहल को छोड़कर मैं जा रही हूं। मैं इस राजमहल में नहीं रहूंगी, नहीं रहूंगी।
ठहरो महारानी। बिजमा, ठीक है, जब ये बात है कि बड़ी रानी को गर्भवती नहीं देख सकती हो तो मैं वादा करता हूं बड़ी रानी का गर्भ हमेशा हमेशा के लिए पात करवा दूंगा, उसका गर्भ नष्ट करवा दूंगा, लेकिन बड़ी रानी को मेरी नजरों से जुदा मत करो। बड़ी रानी से जुदा रहकर मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा, मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा।
<laughs> महाराज, बड़ी महारानी से आप जुदा होकर रह नहीं सकते। मैं आपका इरादा समझ रही हूं, मैं इतना नादान नहीं हूं महाराज। मैं तुम्हारे दिल में जो है ना उसे मैं सब समझ रही हूं। तुम बड़ी महारानी को नहीं जाओगे, नहीं निकालोगे उसे, तो ठीक है, मैं चली जाती हूं, मैं जा रही हूं।
ठहरो बिजमा। बिजमा, याद करो वो दिन, याद करो वो दिन जब तुम जंगलों में ठोकरें खा रही थी, और वो दिन भूल गई हो, वो दिन भूल गई हो, और तुम ऐसे नहीं जाओगी। ऐसे जाने देता हूं तो लोग हमें क्या कहेंगे, लोग हमें क्या समझेंगे कि महाराज अपने इश्क की आग बुझाने के लिए ऐसी लड़की से शादी की। तुमसे कई गुना खूबसूरत मेरी प्रिय रत्ना है, मैं एक संतान के लिए शादी की है और तुम्हें वचन देकर लाया हूं।
ओ महाराज, आपने तो अच्छे मौके पर याद दिला दिया। हाँ, याद आया, एक वचन आपके पास अभी मेरा है और आज ये बिजमा उसी वचन को आपसे मांग रही है कि बड़ी महारानी को <laughs> बड़ी महारानी को इस राजमहल से निकाल दो, निकाल दो, निकाल दो।
नहीं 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 नहीं।
बिजमा, ये तूने क्या किया? आज आज मेरी समझ में आया कि एक दोस्त के भेष में दुश्मन छुपी बैठी थी। तुझे ये नहीं सोचा था कि तू नागन निकलेगी। और रत्ना, तुझे कई बार समझाया लेकिन तूने मेरी बात नहीं मानी। आखिर वो मंजर मेरे सर पर डाल ही दिया। अब क्या करूं प्रिय, अपने दिए हुए वचन का पालन करूं या महल में रहने के लिए जगह दूं? बिजमा, तुम इस महल में रहो और इस महल में रहो और बड़ी रानी को इस महल से निकाल दूंगा, निकाल दूंगा, निकाल।
<laughs> महाराज, एक ही झटके में सब तहस नहस हो गया। हम्म सब तहस नहस हो गया। लेकिन अब मैं देखती हूं कि बड़, बड़ी महारानी को महाराज राजमहल से निकालते हैं या नहीं। दरबारी सुनो बात, महाराज बड़ी महारानी को निकालने गए हैं राजमहल से, और तुम जाओ छुप कर देखो कि महाराज बड़ी महारानी को कुछ देते तो नहीं। अगर कुछ देते हैं तो आकर फौरन मुझसे बताओ। जा सकते हो। अब मैं भी चलती हूं, इंतजार करूंगी कि महाराज महारानी को इस राजमहल से निकालते हैं या नहीं।